बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज cooking channel lucknow में chatkhara qeema बनेगा, यानी कि chatkhara tawa qeema fry बनेगा। बहुत ही उम्दा होता है, ज़बरदस्त इसका जायका होता है। तो आप लोग भी एक बार ज़रूर से बनाकर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, share करें, चैनल को subscribe zrur kren, उससे आपको और भी अच्छी से अच्छी वीडियो देखने को मिलेगी। और बराबर में दिए गए bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें, तो उससे आपको हर नई वीडियो का मैसेज सबसे पहले पहुंचेगा। तो व्यूअर्स एक बार इसे ज़रूर बनाइएगा, ट्राई करिएगा और कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। बहुत ही मज़ेदार है, ज़बरदस्त है। तो ये कीमा इतना लजीज बनकर तैयार होता है कि पेट भर जाएगा लेकिन मन नहीं भरेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। qeema tawa fry बहुत ही उम्दा होता है। तो इसके लिए हमने ये कीमा लिया है, हाथ का कुटा हुआ है और रूखा कीमा है, ये बड़े का 300 ग्राम के करीब है ये। और इसमें से हमने धो करके पानी अच्छी से तरह से निकाल लिया है। और ये प्याज है हमारी बड़े साइज़ की प्याज हमने ये फ्राई कर लिया हल्की सी। और ये टमाटर है दो बड़े साइज़ के कटे हुए, ये देखिए। और थोड़ा सा हम बचा लेंगे, सारे नहीं डालेंगे, ये बाद में बताएंगे कब डालना है। और हल्दी डालेंगे इसमें हाफ़ टी स्पून, लाल मिर्च पाउडर हाफ़ टी स्पून से ज़्यादा है, ज़ीरा पाउडर हाफ़ टी स्पून, नमक टेस्ट के हिसाब से हाफ़ टी स्पून, कम पड़ेगा तो हम बाद में और डाल लेंगे। और वन फोर टी स्पून गरम मसाला और धनिया पाउडर हाफ़ टी स्पून और एक मग भर के पानी डालेंगे हम इसमें और मिक्स कर देंगे। और लहसुन अदरक भी डालेंगे हम, ये वन टेबल स्पून भर के डालेंगे इसमें और इसको पकाएंगे। और इसको मिला करके इसका ढक्कन लगा देंगे। जब प्रेशर बन जाएगा, सीटी आ जाएगी तो स्लो कर देंगे और स्लो फ्लेम पर हम इसे पाँच मिनट तक पकाएंगे और पाँच मिनट के बाद फ्लेम ऑफ कर देंगे। और जब ठंडा हो जाएगा, प्रेशर निकल जाएगा, फिर खोल करके देखते हैं। तो ये हो गया है हमारा और ठंडा हो गया, प्रेशर निकल गया है। और ये देखिए पानी अभी अच्छा खासा है, इसे सुखाना होगा, यानी कि खुश्क करना है पानी इसमें से। और ये फुल फ्लेम हमने कर दी है ताकि पानी अच्छी तरह से खुश्क हो जाए इसका। ये देखिए इस तरह से भून लेंगे हम इसे। अभी इसमें हम ऑयल वगैरह कुछ नहीं डालेंगे, ऐसे ही हमें पानी खुश्क करना है इसमें से। और अब हो चुका है पानी, हमने हटा लिया है कुकर और ये तवा चढ़ा दिया फ्राई करने के लिए कीमे को। अब इसमें घी डालेंगे टू टेबल स्पून हम, और अब साथ में ऑयल भी डालेंगे। तो बहुत ही मज़े का बनकर तैयार होता है, बहुत ही ज़बरदस्त। आप लोग भी इसे ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा। और जो लोग नए आए चैनल पे वो लोग जल्दी से subscribe कर लें, बाद में भूल जाएंगे। और ये हम थ्री टेबल स्पून हम इसमें ऑयल डालेंगे। ये देखिए हो गया है। अब ये गर्म भी हो गया। अब इसमें हम कीमा निकाल लेंगे, इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे तवे पे और फ्राई करेंगे।
बहुत ही ज़बरदस्त होता है, बनकर तैयार होता है। अब ज़ाहिर है चटखारेदार है तो ज़बरदस्त तो होगा ही ना, बहुत ही उम्दा होता है। तो एक बार ज़रूर बनाकर इसे ट्राई करिएगा, बहुत ही उम्दा होता है, ज़बरदस्त इसका जायका होता है और ख़ुशबू भी बहुत ही उम्दा होती है। और घर में कोई मेहमान आए ना, बस इस तरह से झटपट बनाएं और फटाफट फ्राई कर लें, या पहले से इस तरह से बना के बॉयल करके रख दें कीमा को और इस तरह से फ्राई कर लें बाद में, तो कोई मुश्किल नहीं होती और फटाफट तैयार हो जाता है। और ये एक मीडियम साइज़ की प्याज हमने फ्राई करके गोल्डन ब्राउन करके और थोड़ी सी क्रश कर ली, ये डाल देंगे इसमें। ये हमारा कीमा अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है, पानी खुश्क बिल्कुल उस तरह हो चुका है ये पूरी तरह से, ये देखिए। और ये साइड से तेल भी निकल आया। अब इसमें हमने हरी मिर्च डाल दी है दो बारी कटी हुई, और ये बाकी का बचा हुआ जो टमाटर था वो डाल देंगे। ये देखिए साइड से तेल भी निकलना शुरू हो गया है। देखिए हमने कितना तेल इसमें डाला था और घी डाला था, ज़्यादा नहीं पता चल रहा है इसमें। और ये खुशबू का मसाला है, ये होममेड मसाला है, जायफल, जावित्री और छोटी इलायची का मिला करके पीसा था। और इसके वीडियो पहले से अपलोड है, आप लोग देख सकते हैं इसमें क्या क्या और कितना कितना मिला करके पीसा हमने बनाया है खुशबू का मसाला। और गरम मसाला भी हमारा होममेड मसाला है, उसका भी रेसिपी है पहले से अपलोड, यानी कि वीडियो पहले से अपलोड है, आप लोग देख सकते हैं इसमें। तो ये देखिए हमारा हो गया है तैयार, हमारा ज़बरदस्त हमारा chatkhara qeema tawa fry। और अब इसमें दही डालेंगे, इसको भी भून लेंगे इसके साथ में। तो ये देखिए दही भी मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा भून लेंगे और एक मिनट के लिए इसको ढक करके हमने पका लिया है। देखिए भुन गई दही, हो गई अच्छी तरह से। बहुत ही जूसी सा और बहुत ही उम्दा तैयार होता है, ज़बरदस्त होता है इसका जायका तो, और चटखारेदार ज़बरदस्त। और इसमें लीमू डालेंगे, ज़ाहिर है जब चटखारे वाला है तो इसमें लीमू तो पड़ेगा ही ना। हाफ़ लीमू का जूस डाला है, आप फुल डालना चाहे तो फुल भी डाल लें, ज़्यादा चटखारे चाहते हैं। और कुटी हुई लाल मिर्च हाफ़ टी स्पून, और ये धनिया धनिया और ज़ीरा भुना हुआ और कुटा हुआ है ये वन टीस्पून ये डाल दिया। इसको मिक्स कर देंगे, बड़ी अच्छी सी खुशबू आने लगी, बहुत ही उम्दा। तो आप इसे चाहे पराठे से खाएं, पूड़ी से खाएं या नान से खाएं, जिससे भी दिल चाहे आपका इसको खा सकते हैं। बहुत ही उम्दा है। नाश्ते में बनाएं, डिनर में बनाएं, लंच में बनाएं इसको। कोई मेहमान आ जाए तब भी आप इसको बना दे बना सकते हैं। और थोड़ा सा इसको जूसी बनाने के लिए कीमा को हमने इसमें टू टेबल स्पून पानी डाल दिया है और इसको बस ज़रा सा पका लिया दो तीन सेकंड के लिए। और इसमें अब ये जूलियन कट हमने अदरक डाल दिया है, मिक्स कर दिएंगे इसको। और अब इसको सर्व करते हैं। फ्लेम ऑफ कर दिया हमने मिला करके।
और ऊपर से भी हम जूलियन कट अदरक डालेंगे और हरी मिर्च डालेंगे और सलाद के साथ सर्व करते हैं। तो ये देखिए लीमू भी है, सलाद भी है और ये सारी चीज़ें हो गई। बहुत ही उम्दा ज़बरदस्त इसका जायका होता है। आप लोग भी एक बार ज़रूर इसे बनाकर ट्राई करें और बताएं कमेंट बॉक्स में लिखकर आपको ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, share करें, चैनल को subscribe ज़रूर करें। उससे आपको और भी अच्छी से अच्छी वीडियो देखने को मिलेगी। और बराबर में दिए गए bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें, उससे आपको हर नई वीडियो का मैसेज सबसे पहले पहुंचेगा। तो व्यूअर्स एक बार इसे ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा, बहुत ही उम्दा होता है और बहुत ही झटपट तैयार होता है, बहुत ज़बरदस्त होती है इसकी रेसिपी। आप लोग इसे ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा। तो व्यूअर्स अगली वीडियो फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ। आप लोग खुश रहें, खैरियत से रहें और मुझे अपनी दुआ में ज़रूर याद रखें। Assalamualaikum।